Hello students, very warm welcome to the online platform of Success Tree. मैं देवेंद्र सिद्धू आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे 10 मिनट शो में। सो, बच्चे आज का टॉपिक जो रहने वाला है that is Bharat Ratna. अभी हमने देखा था बच्चे एल के अडवाणी जी को हमने अनाउंस किया था प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने कि उनको Bharat Ratna दिया जाएगा, और उससे पहले भी अनाउंसमेंट करी गई थी कि जो हमारा Bharat Ratna है वो जो है कर्पूरी ठाकुर जी, जो कि हमारे एक्स सीएम रहे हैं बिहार के, उनको दिया जाएगा। बट स्टिल अभी, अभी हमने जो देखा कि अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब ने तीन और व्यक्तियों को जो है Bharat Ratna देने की घोषणा की। तो वो तीन पर्सन और कौन है बच्चे, उसके बारे में बात करते हैं। और ये भी बात करेंगे Bharat Ratna के बारे में कि भाई उससे पहले हमें ये पढ़ा है, जब भी हमने Bharat Ratna पुरस्कार पढ़ते हैं करंट अफेयर्स में, कि हमेशा तीन, तीन से ज़्यादा इंसानों को नहीं दिया जा सकता। तो उसके बारे में भी हम चर्चा करने वाले हैं। लो जी, सो बात करते हैं Bharat Ratna के बारे में। यो ये रहा जी, लो जी, चलो जी पहले बात करते हैं कि भाई अब 2024 में वो पांच पर्सनैलिटीज कौन सी हैं जिनको अनाउंस कर दिया गया है कि उनको मिलेगा भाई Bharat Ratna, जो कि हमारा हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है। पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण एंड उससे भी ऊपर जो बच्चे आता है that is Bharat Ratna. लो जी, सो याद रखेंगे भाई एल के अडवाणी साहब, पीवी नरसिम्हा राव, ठीक है जी, थर्ड नंबर पे आ रहे हैं कर्पूरी ठाकुर, लो जी Charan Singh, Chaudhary Charan Singh and M S Swaminathan, M S Swaminathan. तो इन पांच पर्सनैलिटीज को 2024 में अनाउंस किया गया है Bharat Ratna. सो इनके बारे में हल्का हल्का रीड करते हैं बच्चे। पहले अगर मैं पीवी नरसिम्हा राव की बात करता हूं भाई, तो आंध्र प्रदेश के थे, आंध्र प्रदेश से बिलोंग करते थे बच्चे, है ना जी, करीमनगर से। और काफ़ी जगह पे इनकी स्टडी हुई है, उस्मानिया, उस्मानिया यूनिवर्सिटी के, हैदराबाद की बॉम्बे यूनिवर्सिटी है, इवन के नागपुर यूनिवर्सिटी में भी जो इन्होंने स्टडी करी है पीवी नरसिम्हा राव ने। और याद रखना कांग्रेस के बच्चे ये लीडर थे, कांग्रेस लीडर थे, और 1991 से लेके 1996 ये पांच साल बच्चे प्राइम मिनिस्टर रहे हैं। और इनके टाइम पे ही जो है एलपीजी रिफॉर्म्स हुए थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन। इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में बच्चे बहुत ज़्यादा नाम इनका जो है लिया जाता है अगर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात करते हैं, ठीक है जी। तो ये पहली पर्सनैलिटी पीवी नरसिम्हन राव जिनको जो है इस साल दिया गया Bharat Ratna. सो सेकंड पर्सनैलिटी की बात करते हैं तो चौधरी चरण सिंह की बात आती है। चौधरी चरण सिंह बच्चे जो कि यूपी के मेरठ से बिलोंग करते थे, ठीक है जी, चरण सिंह, और वो प्राइम मिनिस्टर रहे हैं मेरे मित्रों बहुत कम समय में। जनता दल यूनाइटेड के साथ बच्चे उनका टाई अप था। जुलाई 18 से लेकर जनवरी 14 1980 तक ही इनकी जो प्राइम मिनिस्टरशिप रही है। बाकी अदर अदरवाइज जो फर्स्ट टाइम ये इलेक्टेड हुए थे छपरौली से हुए थे, और लगातार बच्चे ये छियालीस, बावन, बासठ और सिक्स, नाइनटीन सिक्सटी सेवन में ये लेजिस्लेटिव असेंबली से जीतते रहे हैं, है ना जी। फार्मर कॉज जो है किसानों के लिए बहुत ज़्यादा खड़े होते थे, जाट, जाट से, जाट से, जाट ही रहे, हाँ जाट लीडर थे और वेस्टर्न यूपी से बिलोंग करते थे। तो सेकंड पर्सनैलिटी बचे चरण सिंह जिनको दिया गया इस साल Bharat Ratna.
लो जी, फिर बात करते हैं बच्चे तीसरी पर्सनैलिटी की, जिनका नाम है एम एस स्वामीनाथन, और जो बच्चे अभी रिसेंटली उनका देहांत भी हुआ था। और एम एस स्वामीनाथन जिनको हम बोलते हैं पितामह इंडियन ग्रीन रेवोल्यूशन, 1960 और 70 के दशक में जो ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ था, हरी क्रांति आई थी, तो उसके पितामह जो है एम एस स्वामीनाथन को ही किया जाता है। तो साइंटिस्ट थे बच्चे, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन। 1925 में इनका जन्म होता है बच्चे। बीएससी डिग्री जूलॉजी की प्राप्त करते हैं महाराजा कॉलेज इन तिरुवनंतपुरम केरला से, और एग्रीकल्चर साइंटिस्ट थे एम एस स्वामीनाथन। तो अभी रिसेंटली इनका देहांत भी हुआ। थर्ड पर्सनैलिटी जिनको दिया गया इस साल Bharat Ratna का पुरस्कार। लो जी, बात करते हैं चौथी पर्सनैलिटी की, तो जिक्र होता है मेरे प्यारे विद्यार्थियों लाल कृष्ण आडवाणी जी का, एल के अडवाणी, जो कि को फाउंडर रहे हैं भारतीय जनता फाउंड, भारतीय जनता पार्टी के। 1980 के दशक में भारतीय जनता पार्टी बनी थी, तो उसके को फाउंडर रहे हैं, उनमें अटल बिहारी वाजपेयी जी का भी नाम था। लो भाई, बीजेपी नेशनल प्रेसिडेंट रहे हैं छियासी से नब्बे लेके, तिरानवे से अठानवे लेके और 2004 से 2005। और अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में पहले ये बच्चे होम मिनिस्टर थे और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी रह चुके हैं एल के अडवाणी जी। इस साल Bharat Ratna पुरस्कार उनको भी दिया गया। लो जी, और पांचवी पर्सनैलिटी की बात करते हैं बच्चे, तो यहां पे नाम आता है कर्पूरी ठाकुर जी का। कर्पूरी ठाकुर जी जो कि एक्स सीएम रहे हैं, एक्स सीएम रहे हैं भाई, कहाँ के सीएम रहे हैं? बिहार के सीएम रहे हैं, दो बार रहे हैं। और बिहार के लोग बच्चे इनको जन नायक के नाम से जानते थे, जन नायक बोलते थे इनको भाई। सत्तर से लेके इकहत्तर और सतहत्तर से लेके सेवेंटी नाइन, ये टाइम पीरियड में इन्होंने जो है सीएमशिप जो है चीफ मिनिस्टर रहे हैं बिहार के। सो ये पांच पर्सनैलिटीज जिनको इस साल 2024 में जो है Bharat Ratna पुरस्कार से सम्मानित किया गया है ना जी। अब Bharat Ratna के बारे में पढ़ते हैं बच्चे, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, है ना। Bharat Ratna की अगर बात करते हैं तो ये बच्चे हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है हमारे इंडिया के, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है, ठीक है जी। लो जी, और बिल्कुल टॉप में कौन आता है? Bharat Ratna. Bharat Ratna बिल्कुल टॉप पे आता है सिविलियन अवार्ड में। लो जी, अगर बिल्कुल चौथे पे बात करें तो पद्म श्री है, पद्म श्री, फिर आता है पद्म भूषण, फिर आता है जी हमारा पद्म विभूषण, विभूषण, और फिर आता है बच्चे हमारा Bharat Ratna. तो ऊपर के ऊपर बच्चे इसका जो टायर है ऊपर के ऊपर चलता है और ये हाईएस्ट अवार्ड रहता है। और हमने ये देखा था कि Bharat Ratna जो है मैक्सिमम थ्री परसेंट से ज्यादा नहीं दिया जा सकता किसी भी आ, साल, है ना। और ये बात मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की वेबसाइट पे लिखा है और काफी ज्यादा वेबसाइट्स पे यही जो आता है कि भाई मैक्सिमम थ्री टाइम से ज्यादा हम Bharat Ratna पुरस्कार नहीं दे सकते। ठीक है जी, बात ठीक है, कर लेते हैं उसके बारे में बात। और Bharat Ratna का गठन उन्नीस सौ चौवन में हुआ पहली बार 1954 में सबसे पहले ये पुरस्कार दिया गया। और जो सबसे पहले वो तीन पर्सनैलिटीज जिनको ये पुरस्कार दिया गया था, उनका नाम अगर कोई बता दे तो कमेंट सेक्शन में बता देना तो मजा आ जाएगा। वैसे मैंने लिख रखा है, ठीक है जी, आप फिर भी बता देना, मैं बताऊंगा नहीं। चलो जी, सो बात करते हैं बच्चे और इवन के Bharat Ratna के बारे में। और जो मेन बात ये है कि जिसको भी Bharat Ratna मिलता है तो उसमें कुछ उसका कोई मॉनेटरी बेनिफिट नहीं दिया जाता, कोई मॉनेटरी बेनिफिट नहीं मिलता भाई Bharat Ratna। और याद रखना बच्चे, अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 18 हमारा जो बोलता है अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स, तो इसको हम प्रीफिक्स और सफिक्स के, अ, तौर पे हमारे, अ, नाम के आगे या पीछे हम नहीं यूज कर सकते हैं, इस बात का भी ध्यान रखना है। बट वैसे सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग भी आई थी, वो बोलते थे कि हमने जो टाइटल्स की बात करी है वो हेरिडिटरी हैं। आर्टिकल 18 में कॉन्स्टिट्यूशन में सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग आई थी, उसकी एक्सप्लेनेशन के लिए बोला गया था उनको। तो वो हेरिडिटरी टाइटल्स को अबॉलिश करते हैं, बोलते हैं ये मेरिट की टाइटल है तो इसमें हमें कोई आपत्ति नहीं है। जो टाइटल की डेफिनेशन है उसमें आर्टिकल 18 की जो डेफिनेशन है उसमें ये अंडर नहीं आता, क्योंकि ये मेरिट की जो है एक मेरिट के हिसाब से जो है कोई टाइटल दिया जा रहा है, है ना जी, मेरिटोरियस है, not hereditary. लो जी, सो उसके बाद बात करते हैं बच्चे, नहीं नहीं ये आप बताना, ठीक है जी। सो अब बात आती है कि मैक्सिमम थ्री, तीन से ज्यादा, तीन से ज्यादा लोगों को कभी हिस्ट्री में आज तक कभी दिया गया है पुरस्कार, तो वो 1999 का ईयर था, 1999 का ईयर बच्चे, जब Bharat Ratna चार इंसानों को दिया गया, चार लोगों को दिया गया बच्चे, जयप्रकाश नारायण, अमर्त्य सेन इकोनॉमिस्ट थे, गोपीनाथ बरदौली और रविशंकर जो कि म्यूजिशियन और सितार प्लेयर थे। तो पहले भी ये जो बच्चे तीन मैक्सिमम थ्री टाइम्स वाला जो रूल है इसको ब्रीच किया गया है, तो इस साल जो है पांच इंसानों को दिया जा रहा है भाई Bharat Ratna, ठीक है जी। तो याद रखना बच्चे इस बात को। और जैसे डेवलपिंग स्टोरी है इसके बारे में और सरकार कोई अपनी जो है टिप्पणी करेगी, एक्सप्लेनेशन देगी, तो हम उसको फर्दर डेवलपिंग स्टोरी में कवर कर लेंगे। बाकी ऐसे ही करंट अफेयर्स अगर आपको अच्छे ढंग से करने हैं और एग्जाम में जो है फाइनल लिस्ट में आना है, एग्जाम कोई मर्जी देना हो, तो बच्चे ऐसे ही मेरे शो को हर रोज देखो, सिद्धू टॉक्स, जहां पे हम डेली करंट अफेयर्स को रिवाइज करते हैं, है ना जी। एग्जाम कोई भी देना हो, EPFO, CPF, CDS, NDA, ALS, state exam, कोई भी, तो करंट अफेयर्स इसी अच्छे तरीके से करते हैं। और एक बार आओ 10 AM करंट अफेयर लगाओ, उसके बाद डिसाइड करना लगाना कि नहीं। सो सिद्धू टॉक्स में मिलते हैं बच्चे 10 AM tomorrow. Bye bye, take care, खुदा हाफिज।